तो hard copy और soft copy अब यह जो soft copy हमारे सामने आ रहे हैं 2 page, 4 page, 8 page, 20 page यह आपके सामने आ रहे हैं यह सारी soft copy है लेकिन जब हम इसको print करेंगे तो इसकी adjustment कैसे करेंगे तो इसकी adjustment करना असान है इसमें दो चीज़े देखनी है एक आपने page को setup करना वेर्टोर height करते हैं क्योंकि हमारा पेपर ब्लैंक होता है मतलब ब्लैंक पेपर समस्थर जाए होता है तो इसके margin हमें खाली छोडने पड़ते है उसकी वज़वाद है कि फाइल में किलिप करना है यहां से कुछ मुड़ गया तो यहां से कुछ मुड़ गया तो इसका text खड़ाब ना हो तो यह दो चीज़े आप मैनेज करेंगे इसको आपका document प्रिंट बिल्कुल सही आएगा अब यह कैसे करते है देखिए paper size को set करने के लिए सबसे पहले आप जाएगे paper के size में और यहां पर आपको मिलेगा later tabulite legal देखिए paper के जो नाम है बेसिकली वो इसके size को explain करते है अब size तो याद नहीं होते तो इसके नाम रख दिए A4 और later आप note करेंगे later और A4 paper जो है इनके size तकरीवन एक जैसे है अब size का हम पता पढ़ रहे है देखें ये इसकी width पता पढ़ रहे है फोल्डर में copy करो पे लिमेज तो यहां पर देखें कि यहां later इसकी चोड़ाई आ रहे है और यहां पर इसकी ये चोड़ाई है ये सारे papers की width आ रहे है लिखी हुई और उसके बाद ये इसकी height आ रहे है तो यहां पर देखें ये भी height आ रही है अब आप note करें इसकी 8.5 है और इसकी 8.27 है तकरीबन सेमी है 0.25 काई फरक है इसकी height इसकी 11 है और इसकी 11.69 है तकरीबन आदे इंच का फरक है इसके अंदर भी ठीक है ना लेकिन तकरीबन ए ही consider होता है margin और अगरा निकालके तो आपने जैसे यहां से A4 लेना है तो उसकी width or height paper की यह से set हो जाएगी यह देखें और अगर आप यहां से later लेगे तो इसकी width or height इसके साब से set हो जाएगी तो यह दोनों options आपके पास मुझूद है अब आप legal पर click करेंगे तो सारे pages legal हो जाएगे यहां पर note करें सारे pages legal हो गए अब legal paper के अंदर क्या है चोड़ा ही तो से में लेकिन उसकी लंबाई 14 inch है अब problem क्या होता है प्रिंटर में लगाया legal और यहां पर मैंने set कर रहा लेटर तो हुगा क्या पेपर का नीचे वाला इससा काफी खाली रजाएगा तक्रीब अब maximum utilization नहीं कर सकेंगे दूसरा मसला क्या होता है पेपर को मैंने यहां से set कर दिया legal तो जब legal होगा तो यहां पर text जादा आजाएगा अब note करें ना जब मैं legal paper ले रहा हूँ तो हमी मेरे कितने paper यूज हो रहे है यह देखे दो चार छे आठ और नो तोटल 11 paper समाल हो रहे है ठीक है और जैसे ही मैं इसका paper जो है लेकर जाता हूँ A4 पे लेटर पे तो paper कितने बढ़ जाते आपने दिमाग लड़ाया या लीगल करने पर तो कम paper लग रहे है ठीक है set हो गया ओके लेकिन printer में आपने A4 डाल दिया तो paper के 3-3 इंच का हिस्सा कट जाएगा और वो printing में नहीं आएगा क्योंकि A4 paper की length कम होती है legal से यह बात समझ में आ रही है तो यहां पर आपने यह बात समझ नहीं है कि पहले आपने सबसे पहले printing करने से पहले अपने paper को set करना है हाँ paper को set करने के बाद second option पर आएगे margins के उपर margin क्या होते हैं यह top margin यह right margin यह left margin और यह नीच आएगे तो इसका bottom margin अब margins basically कैसे कम जादा होते है margins पर क्लिक करेंगे यहां से custom margin पर narrow कर देंगे तो यह देखें चारो साइट से आधा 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 इंच का margin हो गया अब अगर हम यहां से normal कर देंगे तो चारो तरफ से एक एक इंच का margin छोडएंगे margin के पीछे भी story है जादा margin छोडएंगे तो text कम आएगा पीछ के उपर कम margin छोडएंगे तो text जादा आएगा अब हम इसको custom margin कैसे करते हैं देखें custom margin से क्या मतलब होता है देखें normal यह predefined margins है narrow यह predefined margins है custom margins मतलब अब मैं अपने हिसाब से start करूँगा और कौन सा margin कम रखना है और कौन सा margin जादा रखना है तो इसके लिए मैंने सबसे पहले क्या करना है यहां पे क्या नाट्पेंट में और यहां जाने के बाद यह 1 का मतलब है 1 inch ठीक है और 1.5 का मतलब है half inch half and half inch और यहां पे 1.5 देड़ इंच और 2 inch 2.5 धाई इंच यह इस तरह से define किया जाते है अब आपने कैसे कर आदा है मिसाल के तो रोपे मुझे top पे इतना space नहीं जाहिए तो मैंने उपर वाला कर दिया 0.25 bottom पे मुझे space कम चाहिए तो भी कर दिया 0.25 आधे का अध़ग left मुझे clip करना है फाइल को तो यह वन कर दिया और यहाँ पर 0.5 करके और जैसी enter किया तो यहाँ पर देखेंगे कि आपका जो margins है वो इस तरीके से set हो गया left margin जाब है उससे सब कम हो गया और से set हो गया तो इसमें हमारा paper जो है maximum utilization भी हो गई इसके बाद आते हैं orientation पर orientation क्या होती है screen के अंदर अच्छा यहाँ पर printer का कोई अमल दखल नहीं है सिर्फ orientation का मतलब क्या होता है अभी आपके paper के उपर जो print होगा वो इस तरह से होगा इस तरह की जो भी printing हो रही होती है यह देखे हैं printing देख रहें इस तरह की जो भी printing होती है इसको हम कहते है portrait printing portrait अब अगर इसी को हम इस तरह से print करवाएंगे तो यह हो जाएगी landscape अच्छा paper दोनों सूर्थों में paper इसी लगेगा printer में यहाँ से हम decide करेंगे कि print portrait कराना है या उसको landscape करा रहा है अब सवाल ही पैदा होता है portrait landscape यह कप करते हैं दिखें word में जब हम काम करते हैं तो जितने भी later CV application thesis notes बना रहे होते हैं वो सब portrait में बनता है जितनी भी documentation सिर्फ landscape कप करेंगे जैसे certificate बना रहे हैं किसी file का cover page बना रहे हैं तो उसको landscape करते हैं अदर्माइस सारा काम portrait में हो रहे होता है तो paper वो landscape कैसे करेंगे यह click करेंगे landscape landscape करने से होगा जैसे समझें यह मेरा mobile अभी portrait view में है और जब मैं स्कुशे कर दो मतलब landscape होगा तो जो इसकी width थी वो height बन गई तो यह बात आपने जहन पर रहे होगा है portrait और landscape करना है तो width बढ़ गई है तो pages थोड़े से कम होगे ठीक है तो इस तरह की होगा है पहले portrait में कितने आरे ठीडा करते है ठीड़ा नी करेगा अब उसके बार चलते हैं columns के उपर यूजिली अभी जो हम काम कर रहे हैं नॉर्मली एक column में हो रहा है हम इसको divide कर सकते हैं दो column के अंदर तीन column के अंदर यह कम हम कब करते हैं जैसे हम magazine के अंदर वो जो अङगवार में भी आ रहे हुते हैं बंसे के बक्याद यो जो सफाथ परfeld कि उसके कॉलम मने वे ओते तो इस तरह के कॉलम्स आदा पे यूज़िजो करते हैं तो तीन से शादा भी कर सकते हैं मोर कॉलम्स justement है और यहाँ फे श्य इसको इसको दिखा सकते हैं यह के रिखिए ठीक है लेकिन छे कॉलम से बनेंगे इसका यूटलिजेशन यीओगा पहले आप पहले कॉल में को पहल्सकों की गन यूब Lap port perfectly तीसरे इसे में जएगे इस column का utilization एक और भी है, बिसाल के तोर पे आप दो paragraph चल रहे थे बीच में और कुछ नाम आ गए, जैसे यहाँ पर नाम आ गया computer, LCD, keyboard, mouse, printer, scanner और इसके बाद आ गया Bluetooth, और इसके बाद आपने यहाँ पर लिख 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 अब क्या होता है, बेस एडजेस्टमेंट हम यूज़ कर सकते हैं, यहाँ से जाएं तो हमने का चार कॉलम में डिवाइड हो जाएं, तो हमारा यह utilization है, वह maximum हो जाएगा, और हमारा paper का space यहाँ हम maximum हो यूज़ कर लेंगे, फिर इसके बाद भले हम इसको यहाँ बिलिट से करते हैं, जो भी apply करते हैं, वो इस तरह से हमारा data नसर आजाएगा, numbers बिलिट देने, तो आप यहाँ पे click करके blitz number में भी दे सकते हैं, तो इस तरह से आपको बज़र आएगा, ठीक है, और जब आपको खतम करना हो, तो फिर आप दुबारा जाएगे column में, और यहाँ से ज कर दूँ, यहाँ जाएगे, page break, तो यह automatically next page पे shift हो जाएगा, इसकी short key भी है, control enter तबाएगी, तो भी यही काम, command execute हो जाएगी, उसके पास left intent, right intent, अच्छा, line numbers आगया, line numbers क्या होते हैं, देखे, line number क्या है मिसाल के तो रुपे, यह कब लगाते हैं, और कब यूज करते हैं, कोई ऐसा document बना रहे हैं, जो statements है, statement है, किसी की गवाई है, नहीं, sheets नहीं, कोई statement है, किसी की गवाई है, वो line number हम उस पे, मिसाल कोई court में हमने कोई document दिया, अब वो तो 10-15 pages का था, अब जज को हमें बता रहा, फरा page की फला number, line number, अब line number तो लगावा नहीं हो, कैसे पताने तो उसके लिए हम क्या करते हैं, तो हम यहां पर उसको लगा देते हैं, continuous page number, तो देखे, इस और 50 पर आगे page number complete हो गया, फिर आपने यहां से शुरू किया, फिर आपने का continue page number, तो यहां से दुबारा 1, 2, 3 से शुरू हो गया, क्योंकि बीच में आपने यहां बिलिट्स आपने के continue, लेकिन हो यही तगी आ रहे हैं, नीचे वाले अलग हो गया, तो इसको none करते हैं, फिर continuous कर देते हैं, अब यह अप्लाय हो गया, तो यहां से यह चीज इस तरह continue page को number लग जाता है, अब इसमें दो option है, एक तो continue लगा दे, यहां पर restart each page कर दे, restart each page में क्या होग प्र जीएक, तो टो पे लिजए का, प्र दुबारा से 123 शुरू हो जाएगा, और sections की बात जाते हैं का, आपने यहां yaha पे control इंटर कर दिया, यहक अलग section आगया, फिर आपने यहां पे control इंटर कर दिया, यहक अलग section आगया, अलग page के साफ से 6 तो बहाँ पर that upée complete होगा, तो उपर देश लगा देते हैं इसको कहते हैं अब यह इसमें यह है कि आपने स्लेक्ट ओल किया उसको का ओटोमाटिक कर लो हाइफनेशन तो अगर इसको कहीं ज़रुद पड़ेगी हाइफनेट करनेगी तो यह कर लेगा तो मैं पहले यहाप इसको इसको जस्टीफाइ कर लेता हूँ ठीक है और अब देखते हैं वैस थैसको जोगा तके है इसelf、 met कर लेगा यह एगा और फीवा यहाप में यहां से नन, अट्रिय और मैंनली, अट्मेटिक, और यहां से नन, यह तो वर्डी असे लिखावा था, चोड़ा दुबारा करते हैं, हाइफनेट इसको, अट्मेटिक, अब यहां लिखने की कुशिश करता हूं, सपोज कम्प्यूटर, सब्सक्राइब, सब्सक्राइब, सब और मैंनली, त्यूटर, तो इसको हम क्या करें हैं, हाँ से इसको justification से अटाते हैं, लप कर लाइन करते हैं, कर्देता है, इसको यह, काफिनेशन इस कम्प्लीट चल लेट इसको फिर देखेंगे अभी तो ये नहीं कर रहा इस फिर असे नहीं कर रहा खिर देखेंगे अर्षली जançaald थीके अब उसके टे पडार आगे फिर ही इंडेंट लेफ्ट इंडेंट रईड़् Utley इसको काई करेंगे Supposed to be, हम इसका left indent फोड़ा सा बढ़ाना चाहते हैं तो यहां से हम left indent बढ़ा सकते हैं और left indent को यहां से कम भी कर सकते हैं सब को select करेंगे, सब का करेंगे यह right indent और top indent से आप space बढ़ा सकते हैं और top indent से आप सको कम भी कर सकते हैं आफ्टर के लिए नीचे स्पेस बढ़ा सकते हैं, और कम भी कर सकते हैं paragraph space को, यहां से right indent के space को भी कम कर सकते हैं, और बढ़ा भी सकते हैं, यह तो हो गए एक paragraph के अपपर, अब multiple paragraph के जब अप्लाए करेंगे, तो automatically सारे paragraph के वो space को adjust करना शुरू करेगा, जैसे मैं control लेगी है, अब before space बढ़ाया, तो देखें, यह देखे, धूना space paragraph में बढ़गा और after space भी दोना paragraph में यहां से बढ़गा, तो यह देखे, यहां का space और यहां का space भी यहां से extended हो चुक है, तो यहे सारे spacing के हमारे से हो रहे हो आए हैं, अच्चा बाकी, यह options है, जो आप shape बनाते हैं, और यह हम पहले से कर चुके हैं देखें यह सारे options आपने यहां पे सीके देखें फॉर्बैट के अदर यह रैप text वगएर और यह shortcut के तौर पर आपको यहां भी दिये गए के इस object की position टॉप पे रखनी है टॉप पे पे इसको सेट करना है तो इसकी exact position आपको यह निकाल के देगा रैप text यह paper case tight करे, square करे, throw करे, top करे, bottom करे यहां से आप इसको भी सेट कर सकते हैं पिर bring front वगड़ा यारी कि अगर यह दो शेप से हैं सपोस्टो भी control डी करें एको शेप ले लिए उसका color वगड़ा हमने चेंज कर दिया है तो इसका जो मामला है वो किस तरह से रखे और यहां पर इसको इस तरह से सेट करेंगे और इसको bring front और यहां पर send backward भी हम यहां से कर सकते हैं bring forward भी कर सकते हैं तो size इसका कम जादा width और height same option है जो format के अंदर थे वह यहां से करके देख सकते हैं